ये जो क्वेश्चन आपको दिखाई दे रहा है ना, ये प्रायिकता का क्वेश्चन है। अध्याय प्रायिकता क्लास टेंथ के बारे में हम पढ़ रहे थे, ठीक है। तो बेसिकली जो मैंने बेसिक कॉन्सेप्ट है प्रायिकता के वो सारे बता दिए, जैसे ताश की गड्डी, इससे कैसे क्वेश्चन बनते हैं, पूरी ताश की गड्डी को समझाया हुआ है, सिक्कों के बारे में अच्छे से बताया हुआ है और पाँच के बारे में, और जो प्रायिकता से एक एक नंबर के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आते हैं ना वो सारे करवा दिए। उसके बाद प्रश्नावली के सारे क्वेश्चन वो भी कर लिए हैं। आज हम करने वाले उदाहरण नंबर बारह, इससे पहले कि हमने सारे उदाहरण कर लिए हैं, ठीक है। तो देखिए क्या बोलता है उदाहरण नंबर बारह, इसको एक अच्छे तरीके से पढ़ लेते हैं और फिर इसको करते हैं, ठीक है। तो एक डिब्बे में सौ कमीजें हैं, एक डिब्बा है हमारे पास, उसमें कितनी कमीजें हैं, सौ, ठीक है, जिसमें से अट्ठासी अट्ठासी अच्छी है तथा आठ में थोड़ी सी खराबी है और चार में अधिक खराबी है, ठीक है। एक व्यापारी जिम्मी वही कमीजें स्वीकार करता है जो अच्छी है। एक व्यापारी ये जिम्मी वे ही कमीजें स्वीकार करता है, लेता है जो अच्छी है, जबकि एक अन्य व्यापारी सुजाता है उन्हें उन्हीं कमीजों को अस्वीकार करता है, मतलब नहीं लेता है जिनमें खराबी अधिक है, मतलब जिसमें ज़्यादा खराबी है ना, जैसे चार में अधिक खराबी है तो ये सुजाता है ना, इनको नहीं लेता है। ये सुजाता क्या करता है, अट्ठासी अच्छी इनको भी ले लेता है और आठ में थोड़ी खराबी है इसको भी ले लेता है, पर चार में जो अधिक खराबी है ना इसको क्या करता है, ये उन्हीं कमीजों को अस्वीकार करता है जिनमें अधिक खराबी है, मतलब इनको नहीं लेता है, चार में अधिक खराबी ना इनको नहीं लेता है। इस डिब्बे में से एक कमीज को यादृच्छिक रूप से निकाला जाता है, इसकी क्या प्रायिकता है कि वह कमीज जिम्मी स्वीकार, जिम्मी को स्वीकार हो। तो सबसे पहले कर लेते हैं अच्छे से, पहले प्रायिकता का सूत्र, प्रायिकता बराबर अनुकूल परिणाम बटे कुल परिणाम, ठीक है। अब देखो किसकी प्रायिकता निकालनी है अपनों को, पहला क्वेश्चन पी मतलब प्रोबेबिलिटी, प्रायिकता किसकी, जिम्मी को स्वीकार हो, जिम्मी को स्वीकार हो। अब देखो सबसे पहले हम बराबर का चिन्ह, फिर मैंने बटे का चिन्ह बना दिया। अब मुझे बताओ कि टोटल कमीजें कितनी है अपने पास, टोटल कमीजें कितनी है, तो आप बताओगे कि एक डिब्बे में सौ कमीजें हैं, तो टोटल कमीजें अपने पास सौ, तो ये मैंने सौ लिख दिया। नीचे देखो सबसे पहले प्रायिकता लिखनी है तो बराबर का चिन्ह, फिर बटे का चिन्ह, उसके नीचे कुल परिणाम, तो कुल कमीजें कितनी है सौ। अब देखो जिम्मी को कौन सी स्वीकार है, देखो एक व्यापारी जिम्मी वे ही कमीजें स्वीकार करता है जो अच्छी है। अब अच्छी कमीजें कितनी है? जिसमें अट्ठासी अच्छी कमीजें है, तो अच्छी कमीजें हैं अट्ठासी, तो इसकी प्रायिकता हो जाएगी अट्ठासी बटे सौ, अट्ठासी बटे सौ। अब आपको और ज़्यादा सोल्व करना है तो नीचे कितनी जीरो है? दो जीरो, तो ऊपर दो अंक पहले पॉइंट लग जाएगा, पीछे से अंक गिनते हैं एक दो, तो कितने अंक पहले पॉइंट लग जाएगा? दो अंक पहले, तो पॉइंट लगाया मैंने जीरो पॉइंट आठ आठ, इसका राइट आंसर हो जाएगा। नीचे नीचे एक के बाद जितनी जीरो हो ना, ऊपर उतने अंक पहले पॉइंट लग जाता है, ठीक है। तो I hope ये क्वेश्चन आपको समझ में आ गया होगा। इसके बाद क्वेश्चन नंबर दो पे चलते हैं अपन। क्वेश्चन नंबर दो है अपना प्रायिकता, पी मतलब प्रायिकता, प्रोबेबिलिटी, सुजाता को स्वीकार हो, ठीक है। तो ये बराबर का चिन्ह, ये बट्टे का चिन्ह, नीचे तो टोटल कमीजें कितनी है? सौ, तो सौ लिख दिया मैंने। अब देखो देखो जबकि यहाँ देखना, जबकि एक अन्य व्यापारी सुजाता उन्हीं कमीजों को अस्वीकार करता है, अस्वीकार मतलब नहीं लेता है, अस्वीकार करता है जिनमें अधिक खराबी। तो मुझे बताओ अधिक खराबी किसमें है? चार में अधिक खराबी, बस इसको नहीं लेगा तो किस किस को लेगा वो? अट्ठासी अच्छी इनको भी लेगा तथा आठ में थोड़ी सी खराबी इनको भी ले लेगा, दोनों को ले लेगा। तो अपने पास अनुकूल परिणाम कितने बनेंगे? तो अपने पास अनुकूल परिणाम बनेंगे अट्ठासी प्लस आठ, ये कुल परिणाम बन जाएंगे, ठीक है। अब अट्ठासी में आठ जोड़ोगे तो कितना बनेगा? आठ आठ सोलह, तो ये बन जाएगा छियानवे, छियानवे बटे सौ। अब मैंने बताया आपको कि नीचे कितने जीरो है? दो, तो ऊपर कितने अंक पहले पॉइंट लग जाएगी? दो अंक पहले, पीछे से अंक गिनते एक दो, तो यहाँ जाएगा जीरो पॉइंट नौ छः, ये इसका राइट आंसर है, ठीक है। ये भी लिख दो, कोई खराबी नहीं है, कोई गलत नहीं है, ठीक है। ये भी लिख दो तो कोई गलती नहीं है। तो I hope ये क्वेश्चन आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। तो ये सुजाता था और एक जिम्मी, दो व्यापारी थे, उनको कौन सी कमीज अच्छी लगी तो उसकी प्रायिकता अपनों ने निकाल दी। तो ऐसे क्वेश्चन आपको अच्छे से समझना है ना, तो सबसे पहले बेसिक जो बोला जाए ना वही करना है। सबसे पहले बराबर का चिन्ह, फिर बटे का चिन्ह, और फिर उसके नीचे लिखना है, नीचे कुल परिणाम लिखना है, उसके बाद उसके ऊपर अनुकूल परिणाम लिखना है। यदि आप स्टेप बाय स्टेप ऐसा करोगे तो आप गलती होने के चांस बिल्कुल भी नहीं होंगे, आप हंड्रेड परसेंट सही क्वेश्चन करके आओगे और आपके class 10th में अच्छे से अच्छे मार्क्स आएंगे, हंड्रेड आउट ऑफ हंड्रेड लेके आओगे आप। तो ऐसे मेहनत करते रहना है डेली, लगातार, है ना, रेगुलरिटी मेंटेन करनी है, तभी आपके अच्छे नंबर आएंगे। तो इस वीडियो के लिए इतना ही, thank you.